CUET exam one day preparation strategy. आपकी नींद चली गई है, आपको भूख नहीं लग रही है, ब्लड प्रेशर घट गया है, बढ़ गया है, ये सारी प्रॉब्लम होती है जब हम किसी भी एग्जाम को देने जाते हैं और उस एग्जाम को हम ये मानकर चलते हैं कि यही मेरा जीवन है, यही लाइफ है मेरी। उसको हम कभी ये नहीं कंसीडर करते हैं कि ये लाइफ का एक पार्ट है। मैं एक चीज आपको हमेशा क्लियर करना चाहता हूं, इस टाइम पर एक दिन आपका एग्जाम बचा है, दो दिन आपका एग्जाम बचा है, आप ये चीज सोचना बंद करें कि क्या मैंने नहीं पढ़ा है। इस टाइम आपको ये सोचना है कि मैंने जो पढ़ा है वही एनफ है, उसी से सारे क्वेश्चन आएंगे और नहीं भी आते हैं तो मैं उन जितने अपने टॉपिक को मैंने पढ़ा है उन्हीं टॉपिक के जो भी सवाल आएंगे उसको मैं हंड्रेड परसेंट करेक्ट करके आऊंगा। उन ऑप्शन को मैं अच्छे से पढ़ूंगा, इस पेपर को अच्छे से पढ़ूंगा और अच्छा मेरा एग्जाम होगा। साथ में स्टूडेंट यहां पर क्या गलती करता है, अब स्टूडेंट मुझसे यही पूछेगा सर इस टाइम पर मुझे और भी नए टॉपिक्स कौन से पढ़ने चाहिए, क्या इंपॉर्टेंट है। वो इंपॉर्टेंट के चक्कर में इंटरनेट पर खोजने लगता है और बहुत सी चीजें इंपॉर्टेंट हैं। ऐसा कोई टॉपिक नहीं है एनसीईआरटी का सीयूईटी के लिए जो इंपॉर्टेंट ना हो। अलग अलग शिफ्ट में एग्जाम होगा, कोई ऐसा टीचर है जो बता रहा है कि ये ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है, ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है, तो वो झूठ बोल रहा है। हर शिफ्ट में अलग अलग क्वेश्चन आ रहे हैं, दस शिफ्ट, पंद्रह शिफ्ट, बीस शिफ्ट। मैं आपको एक चीज हमेशा क्लियर करूंगा, एनसीईआरटी का हर पॉइंट इंपॉर्टेंट है, हर टॉपिक इंपॉर्टेंट है। आप इंपॉर्टेंट ढूंढ रहे हैं, इंपॉर्टेंट पढ़ रहे हैं और उसके बाद आपको स्ट्रेस हो रहा है, ये भी इंपॉर्टेंट है, एक दिन में ये भी निपटा लेता हूं, ये भी निपटा लेता हूं। इस चीज से आप बाहर निकलें, जो भी आपने पढ़ा है उस टॉपिक को आप रिवाइज करें, उस टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चन करें। और मैं तो आपको यही रिकमेंड करूंगा कि आप लोग क्वेश्चन ही ज्यादा करें। आप लोग इस टाइम पर क्वेश्चन करते हैं तो आपकी सोचने की जो शक्ति है वो बढ़ जाती है। साथ में जो दूसरी चीज आती है कि आपको अच्छा भोजन लेना है, अच्छी नींद लेना है। इस टाइम पर आपको अपने उस व्यक्ति को अपने दिमाग में लेकर चलना है जिसे आप सबसे ज्यादा पसंद करते हैं, जो आपको सबसे ज्यादा पसंद कर सकता है। वो कोई व्यक्ति हो सकता है, वो जिसकी आप पूजा पाठ करते हो, जिस ईश्वर को अभी आप मानते हो, वो हो सकते हैं। तो आप उनको ध्यान में रखते हुए अपने इस कार्यक्रम को आगे बढ़ाएं। एक दिन, दो दिन, जो भी आपके पास टाइम बचा है इसको यूटिलाइज करें, इसमें थोड़ा सा इंजॉयमेंट भी रखें, क्योंकि यहां पर क्या होता है, यहीं पर प्रॉब्लम्स आती हैं। सब कुछ पढ़ा है, छह महीने से सब कुछ पढ़ रहे हैं, लेकिन इसी दो दिन के आपने क्या किया, इसी दो दिन में आप स्ट्रेस हो गए, आपके ऊपर बहुत ज्यादा प्रेशर आ गया, अब की नहीं होगा तो क्या हो जाएगा, कुछ नहीं होगा यार, ये एक एग्जाम है, जस्ट एक एग्जाम है। यही मान के जैसे आज तक बोर्ड एग्जाम दिया और सारी एग्जाम दिया, वैसे ही आपको इसको भी लेकर चलना है। आपको बिल्कुल स्ट्रेस नहीं होना। जो भी मैंने शब्द बोले हैं, मैंने कहीं पर रट के नहीं बोला है, ये मेरी स्वयं की इच्छा है। जब हम भी कोई एग्जाम देने जाते थे, अभी भी जाते हैं, लेकिन अब वो चीजें नहीं होती हैं। तो ये ख्याल जो आपके मन में इस टाइम पर आ रहे हैं, ये ख्याल मेरे भी मन में आते थे, ज्यादा से ज्यादा पढ़ लेता हूं, दो दिन बचे हैं, इसमें सब इंपॉर्टेंट निपटा देता हूं। तो ये चीज आपको नहीं करना है। इसमें आपको कुछ टॉपिक सेलेक्ट करने हैं, कुछ सिलेक्टेड टॉपिक आप नए पढ़ना चाहते हैं तो टॉपिक सेलेक्ट करें, यूनिट ना सेलेक्ट करें। आप इंटरनेट पर ना खोजें मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप CUET 2023, most important topic आप CUET 2023 आप ढूंढ रहे हैं और लंबी लंबी आपके पास वीडियोज आ रही हैं, लंबे लंबे टॉपिक्स आ रहे हैं, नोट्स कोई प्रोवाइड करवा रहा है। इस टाइम पर ये सब कुछ बंद कर दो, जो भी आपको पता है वो बहुत है, उसी टॉपिक को आप रिवाइज करें। I think आप मेरी बातों को समझ पा रहे हैं। जो मैं कहने आया था इस वीडियो के माध्यम से वो मैं कह चुका हूं। बेस्ट ऑफ लक आपको आपके एग्जाम के लिए।